आपको आज एक बहुत ही दिलचस्प बात बताने जा रहा हूँ। ये बात उस वक्त की है जब नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ा और वो महागठबंधन के पार्ट बन गए। इस तरह मुख्यमंत्री के तौर पे वो महागठबंधन के मुख्यमंत्री बन गए और तेजस्वी यादव को शपथ ग्रहण दिलाई गई थी उप मुख्यमंत्री की। इस तरह से महागठबंधन की सरकार चल पड़ी। उन्हीं दिनों मेरी दिल्ली में एक दिन नीतीश कुमार जी के एक अत्यंत विश्वासपात्र नेता से मुलाकात मेरी हो गई और उनसे मैंने बिल्कुल इनफॉर्मल ढंग से पूछी, एक बात पूछी कि भाई आपके नेताजी महागठबंधन के हिस्सा बन गए हैं भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर, जबकि लंबे समय तक वो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे हैं गठबंधन में, कभी एनडीए वन में, कभी एनडीए टू में। तो आखिर आपको क्या लगता है कि अब इनकी फिर से उस धारा में वापसी हो गई है जो कभी जनता दली धारा कहलाती थी, कभी लोकदली, कभी सोशलिस्ट, तो क्या वाकई पुराने घर में वापस आ गए हैं नीतीश कुमार, या फिर ये एनडीए में चले जाएँगे, एनडीए टू में? तो उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात कही। पहले तो उन्होंने हमें आई मीन कोई जवाब नहीं देना चाहा, लगातार बचते रहे, अरे ऐसा नहीं हो सकता, अभी तो आए ही हैं, अभी क्या पूछना इस तरह का सवाल। लेकिन मैंने जब उनको भरोसा दिलाया कि देखिए मैं लिखने के लिए नहीं पूछ रहा हूँ, इसका मैं अपने लेखों में कभी-कभी विश्लेषण में या कमेंट्री में कभी इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन इसमें आपका नाम बिल्कुल नहीं आएगा। जब उनको ये भरोसा हो गया तब उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात बताई और उन्होंने कहा कि देखिए अभी तो नीतीश कुमार जी जरूर रहेंगे, लेकिन आपको मैं यकीन दिलाऊं कि वो 2024 का लोकसभा चुनाव बीजेपी के साथ ही लड़ेंगे, ऐसा अनुमान है मेरा। मैंने कहा क्यों अनुमान है? तो उन्होंने जो बात कही वो उनका अपना विचार था। उन्होंने कहा कि क्योंकि 2024 के चुनाव में बीजेपी को हराना, मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की ताकत को चुनौती देना विपक्ष के लिए मुश्किल होगा और नीतीश कुमार जी हारने वाली पार्टी के साथ नहीं रहेंगे, वो जीतने वाली पार्टी के साथ रहेंगे। ये बात जब उन्होंने कही तो मैं चौंक गया। फिर मैं याद करने लगा कि वो इंडिया अलायंस के बाद के दिनों में जब इंडिया अलायंस बनना शुरू हुआ, कि वो पटना में जब देखा मैंने कि उनकी ये मीटिंग्स का इनिशिएटिव ले रहे हैं, विपक्षी एकता की मीटिंग का, तो मुझे नीतीश जी के विश्वासपात्र उस नेता का वो बयान याद आने लगा जब उन्होंने कहा था कि नीतीश जी 2024 का चुनाव बीजेपी के साथ लड़ेंगे, भले ही आज वो महागठबंधन में है। और मैं सोचने लगा कि उस विश्वासपात्र नेता ने ये बात क्यों, कैसे और क्या सोचकर कही थी।
बहरहाल उन्होंने जो भी कहा था वो बिल्कुल सही साबित हो गया और नीतीश कुमार जी फिर बीजेपी के साथ चले गए 2024 का चुनाव लड़ने, क्योंकि उनको अभी शायद यकीन हो गया कि चुनाव तो बीजेपी जीतेगी। लेकिन दोस्तों, ये केवल नीतीश जी की पार्टी के या नीतीश जी के मित्र या नीतीश जी के बाहर के शुभचिंतक या उनके किसी निकटस्थ व्यक्ति का ही असेसमेंट नहीं है। स्वयं इंडिया अलायंस के जो नेता हैं वह भी नीतीश जी के बारे में यही सोच रहे थे, बहुत सारे नेता। जैसे आपको मैं दिलचस्प बात बताऊं कि जिस समय मुंबई में बैठक चल रही थी इंडिया अलायंस की, उस समय विपक्ष के एक नेता ने, बहुत मुखर नेता ने शरद पवार जी से कहा कि सर, नीतीश कुमार जी को क्यों न हम लोग कन्वीनर के रूप में इसी मीटिंग में तय कर लें। अब चूंकि मुंबई में बैठक हो रही थी इसलिए शरद पवार का उस मीटिंग में काफ़ी अहम रोल था। तो शरद पवार ने कहा कि क्या आपको लगता है कि नीतीश जी के नेतृत्व में चुनाव 2024 का लड़ा जाना चाहिए, और क्या आपको लगता है कि 2024 का चुनाव नीतीश जी विपक्ष के साथ ही लड़ेंगे? क्या ठिकाना है कि वो फिर से बीजेपी में चले जाएं? बड़ा मुश्किल होगा ये एसेस, एसेस कर पाना। तो इसलिए उन्होंने सोनिया गांधी, राहुल गांधी या खड़गे साहब किसी को भी, किसी पर भी उन्होंने दबाव नहीं डाला, किसी से भी ये नहीं कहा कि उनको कन्वीनर बना ही दिया जाए, जबकि वो कन्वीनर बनाए जाने के विरुद्ध नहीं थे, लेकिन वो असमंजस में थे कि क्या ये 2024 के चुनाव तक हमारे साथ रहेंगे। अब शरद पवार स्वयं विवादों में रहे हैं, अदानी साहब से उनकी दोस्ती, मोदी साहब से लेकर के और तमाम बीजेपी के बड़े नेताओं से उनका अच्छा रेपो है, लेकिन वह स्वयं भी नीतीश कुमार जी को लेकर बहुत ज़्यादा विश्वस्त नहीं थे, विश्वास उनको नहीं था। शरद पवार आज भी डटे हुए हैं। उनके भतीजे के बेटे रोहित पवार पर ईडी के छापे पड़ रहे हैं और एक भतीजे साहब जो हैं Ajit Pawar deputy chief minister बने हुए हैं फडणवीस और शिंदे की सरकार में बीजेपी के साथ। लेकिन शरद पवार अपनी तमाम, I mean उनको लेकर जितने संदेह के बादल मंडराते रहते हैं, इसके बावजूद वो टिके हुए हैं इंडिया अलायंस में। अपने आप में ये दिलचस्प कहानी है और वो स्वयं नीतीश कुमार जी पर शक कर रहे थे और वो शक सही साबित हो गया। दोस्तों, आपको एक और बात बता रहा हूं, बताऊंगा नीतीश जी के बारे में। नीतीश जी को लेकर सबसे पहले जिस व्यक्ति ने Lalu प्रसाद यादव को यह संदेशा दिया कि वो बहुत जल्दी अब बीजेपी के साथ जाने वाले हैं, जल्दी कुछ कीजिए कि रोका जा सके उनको, वरना इंडिया अलायंस का काफी घाटा होगा, वह व्यक्ति Congress का व्यक्ति था, Congress का एक नेता था। और यह बात है जब मणिपुर से राहुल गांधी की न्याय यात्रा निकलने वाली थी, उस वक्त Congress खेमे के एक प्रमुख नेता ने, जो मेरी जानकारी है Lalu प्रसाद या तेजस्वी यादव, यानी जो भी आरजेडी के बड़े नेता हैं, उनको उसने सूचित किया था कि नीतीश कुमार जी अब जल्दी ही बीजेपी के साथ जाने वाले हैं, तो आप इनिशिएटिव लीजिए और उनको समझाइए कि ऐसा ना करें। तब तब Lalu प्रसाद यादव तेजस्वी यादव को लेकर उनके घर गए नीतीश जी के यहाँ, और उन्होंने समझाने बुझाने की कोशिश की। बहरहाल जब चीज़ें सर से ऊपर गुजर चुकी थी तब कहाँ पानी पीछे हटना था, और नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने को बिल्कुल फाइनल कर चुके थे तब तक। और 28 तारीख को उन्होंने मुख्यमंत्री पद के लिए नौवीं बार उन्होंने शपथ ली, दो deputy chief minister Bharatiya Janata party के दो नेताओं के साथ। तो ये कहानी है इंडिया अलायंस की, जिसके कन्वीनर के रूप में नीतीश कुमार जी कंसीडर किए जा रहे थे, लेकिन जिनके नाम पर निर्णय नहीं हो सका। पहले ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल का नाम आया कि इन्होंने आपत्ति जताई, और सही बात है। लेकिन दोस्तों ऐसा लगता है कि ममता बनर्जी और केजरीवाल का कोई और खेल था और कोई पॉलिटिकल गेम प्लान था, लेकिन असल कहानी तो यह है कि इन दलों का, कांग्रेस से लेकर और एनसीपी और आरजेडी, सभी लोगों के दिमाग में कहीं ना कहीं कंफ्यूजन था कि नीतीश कुमार जी रहेंगे कि नहीं रहेंगे, इनको बनाया जाना ठीक होगा कि नहीं होगा। तो ये एक बड़ी दिलचस्प पॉलिटिकल जो राजनीतिक दलों में जो एक एक दूसरे को लेकर जो सवाल होते हैं, संदेह होते हैं, उनके बारे में मैंने आपसे ये बात शेयर की।